हेलो ऑल, आज हम लोग देखने वाले हैं After Effects के अंदर Lockdown Plugin या Lockdown इफेक्ट कैसे काम करते हैं। यस हाँ, Lockdown. तो ये कब यूज़ होता है, किस लिए यूज़ करते हैं? ये हम लोग बेसिकली tracking के लिए यूज़ करते हैं। किस टाइप ऑफ tracking? अगर इस फुटेज को हम लोग देखेंगे, लेट्स अगर मैं फुटेज को प्ले करूंगा तो आप देख सकते हैं क्लोथ है यहाँ पे, the T shirt, तो it's a cloth. सो अगर क्लोथ को ट्रैक करना है तो हम लोग Lockdown का यूज कर सकते हैं। You can see the, can see the folder, देखो यहाँ पे फोल्डिंग है। तो जो भी हम लोग लोगों को यहाँ पे अटैच करेंगे या जो भी टेक्स्ट अटैच करेंगे वो प्रॉपरली जो ये फोल्ड है इसके साथ मैच होना चाहिए। नॉर्मल ट्रैक से ये करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। ट्रैक तो हो जाता है बट जो इफेक्ट, वो इफेक्ट मिलना मुश्किल होता है। तो इसी के लिए हम लोग Lockdown Plugin का यूज करके हम लोग रियलिस्टिक एक लुक लेके आ सकते हैं। और किस चीज़ के लिए यूज कर सकते हैं, अगर बॉडी के अंदर, फेस के अंदर कुछ अटैच करना है, टैटू ऐड करना है, फेस को ट्रैक करके कुछ एलिमेंट्स लगाना है, तो उसके लिए भी हम लोग इजीली यूज कर सकते हैं Lockdown Plugin को। और हाँ, ये आपको परचेज करना पड़ेगा, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पे अटैच कर दूंगा। सो, मैं तो अब बोल दिया कि ये कैसे यूज करोगे, किस किस चीज में आप इसको यूज कर सकते हैं। बेसिकली कुछ स्ट्रेचेबल चीज है उसमें भी आप इसको यूज कर सकते हैं, इलास्टिक काइंड उसमें भी आप यूज कर सकते हैं। आप कब यूज नहीं कर सकते हैं, मतलब कब प्रॉब्लम आ सकते हैं आपको। तो अगर लाइटिंग फ्लिकरिंग बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा रिफ्लेक्शन लाइटिंग होता है कोई ऑब्जेक्ट के ऊपर, एंड अगर आप उसको ट्रैक करना चाहते हैं तो प्रॉब्लम हो सकता है। तो विदाउट एनी डिले चालू करते हैं। सिलेक्ट करेंगे फुटेज को, जाएंगे इफेक्ट के अंदर, नीचे जाएंगे व्रानोस एंड यहाँ पे जाएंगे Lockdown. क्लिक करेंगे Lockdown पे, इफेक्ट कंट्रोल में ये आ जाएगा। फर्स्ट ऑप्शन होता है पॉप आउट, क्लिक करेंगे पॉप आउट में। जैसे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं Lockdown 2.5.0 विंडो यहाँ पे ओपन हो चुका है। ये Lockdown का विंडो है। माउस से normal zoom in zoom out आप कर सकते हैं। स्क्रॉल बटन से मिडिल माउस को क्लिक करके आप इसको पैन कर सकते हैं।
अगर आप देख सकते हैं यहाँ पे प्ले पॉज का बटन दिया हुआ है, play forward, play backward, pause का बटन दिया हुआ है। यहाँ पे अगर आप आएंगे तो यहाँ पे कुछ यहाँ पे ऑप्शंस मिल जाएगा आपको। लेयर का ऑप्शन है, कौन सा लेयर को ये ट्रैक करेगा, तो लेयर वन को ये ट्रैक करेगा। लेयर वन का ही फीचर्स अभी के लिए अवेलेबल है 2.5.0 में। यहाँ पे अगर आ जाएंगे तो यहाँ पे रेंडर एजेस का ऑप्शन है, यहाँ पे इंटरपोलेट का ऑप्शन है। ये तब यूज करेंगे जब tracking के टाइम पे या फुटेज के आगे फुटेज अगर रोटेट हो रहा है, कुछ ऑब्जेक्ट मूव हो रहा है और उसके आगे कुछ ऑब्जेक्ट आ जाएगा, मतलब आ, उसको ओवरलैप कर रहा है कोई ऑब्जेक्ट, तो उसके लिए हम लोग इंटरपोलेट का यूज कर सकते हैं। तो नीचे हम लोगों का Lockdown कंट्रोल आता है, यहाँ पे मिल जाता है आपको एक सेटिंग वाला बटन। तो क्लिक करेंगे सेटिंग में। जब भी हम लोग इसको ट्रैक करेंगे बिफोर फर्स्ट टाइम जब आप इन करेंगे ना तो ये ऑफ रहता है, एनेबल tracking डिस्क कैचे। तो ये डिस्क कैचे सिस्टम के लिए होता है। तो आप जैसे ट्रैक करेंगे इसको आप ऑन कर देंगे, जैसे आप ऑन करेंगे you can see ये धीरे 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 सब कुछ ओपन हो जाता है। अगर ऑफ करेंगे तो ये सारे हाइड रहेगा, क्लिक करेंगे तो अनहाइड हो जाएगा। नेक्स्ट यूज स्पेस, कितना स्पेस, मतलब अगर आपका ये रैम को कंज्यूम करते हैं बहुत ज़्यादा, इवन इसको आपको सिस्टम के ऊपर डिपेंड करता है, आपका सिस्टम पे रैम कितना है, आपका सिस्टम का पावर कितना है, उसको कंज्यूम कर लेता है Lockdown. तो अगर हम लोग इसको ट्रैक करेंगे तो यहाँ पे एम्प्टी डिस्क कैचे कर देंगे। क्यों? अगर एम्प्टी डिस्क कैचे क्लिक करेंगे यहाँ पे तो ये जीरो हो जाएगा। मतलब अगर सपोज आपका रैम एट जी बी है, ट्वेल्व जी बी है, सिक्सटी फोर जी बी है, वन ट्वेंटी एट जी बी है, तो क्या करेगा, उसमें से ये रैम को कंज्यूम करेगा। तो अगर यहाँ पे आपका रैम मान लीजिए सिक्सटीन जी बी है तो आप इसको एम्प्टी डिस्क कैच कर लीजिए, तो सिक्सटीन जी बी से क्या करेगा वो यहाँ पे इस शॉट के लिए जितना कंज्यूम करना चाहते हैं वो कंज्यूम कर ले। ना हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे जाएंगे एंड ऑल ओके है तो ओके करेंगे। ओके जैसे ही हो जाता है हम लोग नीचे में आ जाएंगे। यहाँ पे ट्रैक फॉरवर्ड मतलब एक एक फ्रेम ट्रैक करना है, क्लिक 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 करके ट्रैक कर सकते हैं। बैकवर्ड जाना है, क्लिक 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 करके बैकवर्ड आ सकते हैं। मेथड, दो मेथड होता है, एक होता है एक्यूरेट 1.6 एंड होता है एक्सट्रीमली एक्यूरेट। तो आप एक्सट्रीमली एक्यूरेट में जा सकते हैं अगर आपको लगता है। सो, हम लोग एक्सट्रीमली एक्यूरेट में जाते हैं कि ये एक्सट्रीमली एक्यूरेट ट्रैक डाटा दे हम लोगों को। रेजोल्यूशन होता है 540 फुल 4K 1080 270। 540 pixel में एवरेज मतलब गुड tracking आप 540 में जा सकते हैं। ये एवरेज tracking मतलब एवरेज tracking मतलब tracking तो अच्छा होगा, मतलब आपका जितना आप ऊपर जाएंगे four K, six K, eight K, etcetera etcetera etcetera, जितना ऊपर, मतलब यहाँ पे फुल लास्ट है, तो आप जितना ऊपर जाओगे क्या होगा, tracking स्पीड उतना कम होता जाएगा। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग आ जाएंगे यहाँ पे 540 पिक्सल में, या आप 1080p पे भी जा सकते हो। तो सपोज मैं यहाँ पे एज it is 540 में लिया एंड कितना एरिया पे या कौन से एरिया पे ट्रैक करना है, तो उसके लिए हम लोगों को यहाँ पे सिलेक्ट करना पड़ेगा कि मेरे को इतने ही एरिया पे ट्रैक करना है। तो ट्रैक करने के लिए इस एरिया को डिफाइन करना पड़ेगा पहले। कैसे डिफाइन करेंगे, तो उसके लिए हम लोग कंट्रोल का इस्तेमाल कर सकते हैं। So press control and mouse का क्लिक करके ड्रैग करेंगे कि मेरे को इसी एरिया के अंदर ही ट्रैक करना है। तो you can see ये एक ग्रिड आ जाएगा, box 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 करके। तो इसका जो ग्रिड का लैसो ग्रिड पिक्सल डिस्टेंस होता है ये 50 है। 50 मतलब ये बहुत बड़ा बड़ा दिखेगा। तो अगर एक्यूरेट ट्रैक चाहिए ना तो आपको ये कम करना है। बेसिकली अगर यहाँ पे जाएंगे तो ये 20 टू 200 के बीच में ही रखना है। बट अगेन जितना बड़ा करेंगे, मतलब जितना 50, 20, 100, 150, 200 से करेंगे तो ग्रिड का साइज उतना ही बड़ा होता रहेगा, tracking एक्यूरेट शायद नहीं भी हो सकता है। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, इसको माइनस कर देंगे। डिलीट या माइनस कैसे करेंगे, ऑल्ट प्रेस करेंगे एंड ऐसे करके ड्रैग कर देंगे क्लिक करके, तो ये माइनस हो गया। तो हम लोगों को क्या चाहिए, लैसो ग्रिड पिक्सल में हम लोगों को चाहिए 30, तो 30 सिलेक्ट किया and after that control press करके इतने एरिया के अंदर चाहिए तो इतने एरिया हम लोगों ने सिलेक्ट कर लिया। सी इतने एरिया मैंने सिलेक्ट किया। अब अगर हम लोगों को इसको ट्रैक करना है तो नीचे ऑप्शन होता है ट्रैक ऑल, तो ट्रैक ऑल में आपको क्लिक करना है। सो क्लिक किया मैंने ट्रैक ऑल पे एंड आप देख सकते हैं यहाँ पे ये tracking स्टार्ट हो चुका है। इस depends upon your system, RAM कितना है, आपका सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन क्या है एंड आप रेजोल्यूशन कितना यहाँ पे सिलेक्ट किया है। अगर आप 1080, 4K या फुल रेजोल्यूशन आप इसमें देते हैं तो ऑब्वियसली ये tracking करने पे टाइम लगेगा। Now see ये कितना अच्छा tracking दे रहा है। जैसे जैसे ये रोटेट हो रहा है हम लोगों का जो पिक्सल ग्रिड है वो भी एग्जैक्टली इसके हिसाब से ही you can see देखिए बिहेव करना स्टार्ट हुआ है। तो ये ऑब्वियसली आपका हो सकता है टाइम ज़्यादा लगे, हो सकता है आपको अगर अच्छा सिस्टम है तो कम भी लग सकता है। तो let's see हम लोग देखते हैं ये कैसे कंप्लीट करते हैं, कब कंप्लीट करते हैं। तो सी ये ऑलमोस्ट हो चुका है मेरा tracking.
तो लेट्स वेट करते हैं, देखते हैं, सी ये ऑलमोस्ट डन। सो जैसे डन हो चुका है ऑटोमेटिकली ये फर्स्ट फ्रेम पे आ गया है। एंड फर्स्ट फ्रेम पे आने के बाद आप देख सकते हैं ऐसे ड्रैग करके, क्लिक करके ड्रैग करके, तो अरे वाह, ये तो जबरदस्त ट्रैक निकला है। नाउ हम लोग क्या करेंगे, सेट Lockdown मेश में क्लिक करेंगे ताकि आप डिफाइन कर दें कि first frame as my reference frame. तो मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा, क्लिक करने के बाद यहाँ पे ग्रीन सिग्नल आ जाएगा एंड मैं यहाँ पे कट कर दूंगा। जैसे कट हो गया, यहाँ पे आ जाइए। यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है Lockdown this frame, मतलब इस फ्रेम को Lockdown करना है, मतलब इस फ्रेम को लॉक करना है। यस, इस फ्रेम को लॉक करना है। तो जैसे ही मैंने Lockdown में क्लिक करेंगे, Lockdown this frame Lockdown, तो you can see थोड़ा सा टाइम टेकिंग होगा। एंड ये क्या हुआ, यहाँ पे एक चेकर बोर्ड अप्लाई हो चुका है। एंड अगर मैं इसको प्ले करूंगा तो you can see green signal जा रहा है। सी, अब ये टोटली ये जो चेकर बोर्ड है पूरे फ्रेम के ऊपर अप्लाई हो चुका है। Let's play and check. मैंने प्ले किया एंड चेक कीजिए कि कितना परफेक्ट ट्रैक इसने करके दिया। अगर मैं जूम करके दिखाऊं तो आपको पता चलेगा कि कितना अच्छा ट्रैक यहाँ पे फोल्डिंग के साथ मैच होके आया है। नाउ अगर आपको लग रहा है ये तो चेकर बोर्ड जैसे आ गया, हम लोगों को लोगो, टेक्स्ट ये सब ऐड करना है, यस आप लोग ऐड कर सकते हैं। कैसे? यहाँ पे ऑटोमेटिकली एक लेयर मतलब एक प्रीकॉम्प लेयर आ जाएगा। आप इसमें डबल क्लिक कीजिए। पहले ऑप्शन होता है चेकर बोर्ड, आपको नहीं चाहिए तो आप यहाँ इसको डिलीट कर सकते हैं या ऑफ कर सकते हैं। मुझे को नहीं चाहिए, मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। इसकी जगह पे मैं एक लोगो पुट करता हूँ। So this is a logo, मैं इस लोगो को यहाँ पे पुट किया। आप एक चीज आप ध्यान रखना, जितना एरिया मैंने सिलेक्ट किया उतना एरिया के अंदर ही आपका लोगो होना चाहिए, उसके बाहर नहीं। अगर बाहर होगा तो क्या होगा, जितने पार्ट अंदर रहेगा वो तो ट्रैक दिखाएगा, बट जो बाहर रहेगा उतने पार्ट में ट्रैक नहीं शो करेगा। सो now select कीजिए एस मतलब स्केल एंड इसको छोटा करके जितने एरिया के अंदर, सपोज यहाँ पे चाहिए आपको या यहाँ पे चाहिए, जहाँ पे चाहिए आपको, आप उसी जगह पे फिट कीजिए। Suppose twenty is fine for me लग रहा है तो मैं इसको सिलेक्ट किया एंड वापस आ गया कॉम्प में। ये कॉम्प के अंदर मतलब प्रीकॉम्प के अंदर सेट करना है एंड फिर बाहर जाके आपको देखना है। Now play करेंगे, जैसे हम लोग प्ले करेंगे सी कितना अच्छा, कितना परफेक्ट, कितना डिटेल ट्रैक इसने दिया है। जैसे जैसे ये बिहेव कर रहा है, you can see the text है एंड ऑल उसके साथ ही बिहेव कर रहा है। अगर आपको लग रहा है कि ये ब्लेंड नहीं हो पा रहा है, ब्लेंड करना है, आप इसके अंदर नीचे में जाइए, कॉम्प वन पे सिलेक्ट कीजिए एंड इसका ब्लेंडिंग मोड चेंज कीजिए। तो यहाँ पे ब्लेंडिंग मोड आएगा नॉर्मल, तो ये नॉर्मल से आप इसको लाइटन, ऐड, स्क्रीन या अगर डार्क मोड में चाहिए तो मल्टीप्लाई ऐसे चूज कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे स्क्रीन या लेट it be लाइटन में कर देता हूँ। तो लाइटन मुझे लगता है बेटर यहाँ पे मैच किया है, ब्लेंड हो चुका है। तो लाइटन अगर आपको यहाँ पे ब्लेंडिंग मोड नहीं शो करता है तो नीचे टोगल स्विच करके एक ऑप्शन मिलता है, इसमें क्लिक कीजिए। देखिए मैं क्लिक किया तो यहाँ पे ब्लेंड मोड शो नहीं कर रहा है। हो सकता है आपके सिस्टम में भी ऐसे प्रॉब्लम आए कभी, तो आप इसमें क्लिक कर देना टोगल स्विच और मोड्स में, तो ये मोड जो वाला ऑप्शन है वो शो करेगा। नाउ अगर हम लोग प्ले करेंगे एंड इसको अगर मैं फुल स्क्रीन करके दिखाऊं आपको तो सी कितने अच्छे से ये यहाँ पे ट्रैक हो चुका है। तो मेरे को लग रहा है ये वीडियो आपको बहुत बहुत अच्छा लगा है। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो kindly share my video, subscribe my channel, hit the notification button, ताकि जैसे ही ऐसे इंटरेस्टिंग टॉपिक मैं लेके आऊँगा आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाए। एंड हाँ, like my videos and subscribe करो, सब्सक्राइब करो। आता हूँ नेक्स्ट वीडियो में इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।